यमराज, जिन्हें मृत्यु के देवता के रूप में भी जाना जाता है, आखिर कितने शक्तिशाली हैं वे? क्या वे ही समस्त देवों में श्रेष्ठ हैं? प्राण हर लेने का उत्तरदायित्व उन्हें ही क्यों दिया गया है? क्या वे भी पूजे जाते हैं? हमारे धर्म में उनका कितना महत्व है? ऐसे ही सभी प्रश्नों के उत्तर जानने के लिए इस वीडियो के अंत तक बने रहें। OM GANPATAYE चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। विष्णु पुराण के प्रथम अंश के अनुसार महाविष्णु जी से ब्रह्मा जी की उत्पत्ति हुई। ब्रह्मा जी से मरीचि, मरीचि से कश्यप, कश्यप से सूर्य और सूर्य से यम की उत्पत्ति हुई। भगवान सूर्य का विवाह विश्वकर्मा जी की पुत्री संज्ञा से हुआ था। संज्ञा से उन्हें तीन संतानें हुई, मनु, यम और यमी। यमलोक अर्थात पितृलोक के स्वामी होने के कारण ये यमराज कहलाए। जब किसी भी प्राणी की मृत्यु होती है वह सर्वप्रथम पितृलोक ही पहुंचता है। वहां यमराज के अनुयायी चित्रगुप्त उस प्राणी के अच्छे बुरे कर्मों का वर्णन करते हैं और उसी के आधार पर ही यमदेव उस व्यक्ति का पुनर्जन्म होने से पहले ये निर्धारित करते हैं कि वह नरक में रहेगा या स्वर्ग में जाएगा। गरुड़ पुराण के अनुसार यमलोक के चार द्वार हैं और वह यमपुरी एक हजार योजन में फैली हुई है। हरिवंश पुराण के हरिवंश पर्व अध्याय नौ के अनुसार विश्वकर्मा की पुत्री संज्ञा का विवाह सूर्यदेव से हुआ था। संज्ञा अपने पति के अत्यधिक तेज को सहन नहीं कर पाती थी और आंखें बंद कर लेती थी। इस पर सूर्य भगवान ने संज्ञा से कठोर वचन बोले। वे बोले, मुझको देखकर जो तू सदैव नेत्र बंद कर लेती है, इसीलिए तू प्रजाओं को पीड़ा देने वाले पुत्र यम को उत्पन्न करेगी। एक बार संज्ञा ने अपनी शक्ति से अपनी छाया को ही अपने समान नाम और रूप वाली बनाकर तैयार कर दिया। उन्होंने उस छाया को सूर्यदेव के साथ ही रहने का निर्देश दिया और उनके दोनों पुत्रों और कन्या का ध्यान रखने को कहा। उसके उपरांत संज्ञा अपने पिता विश्वकर्मा के निवास स्थान पर चली गई, परंतु विश्वकर्मा जी ने उससे अपने पति के पास ही लौट जाने को कहा। तब वे कुरु देश को चली गई और एक घोड़ी का रूप धर वहां तपस्या करने लगी और वहीं दूसरी पत्नी छाया को स्वयं संज्ञा समझकर दिव्यास्पति सूर्य ने उससे शनि, सावर्ण मनु और तप्ती नामक तीन संतानें उत्पन्न की। वह छाया अपने पुत्रों से अधिक स्नेह करती थी, परंतु वैसा स्नेह सूर्य और संज्ञा के पुत्रों से नहीं करती थी। मनु ने ये सह लिया, परंतु यम इसे सह न सके। यम बाल स्वभाव एवं रोष के वशीभूत हो छाया को पैर दिखाकर डांटने लगे। इस पर छाया ने कोप में भरकर यम को श्राप दे दिया कि तुम्हारा ये चरण गिर जाए। छाया के श्राप से भयभीत हो यम ने उस वाक्य को अपने पिता सूर्य से कह दिया। वे पिता से बोले, पिताजी मुझे ये श्राप ना लगे। देखिए, माता को तो सब पुत्रों के प्रति समान रूप से स्नेहपूर्वक व्यवहार करना चाहिए, पर ये हम सबको छोड़कर सबसे छोटे से ही स्नेह व्यवहार करती है। यम ने वहां माता से क्षमा मांगी, परंतु छाया नहीं मानी। तब सूर्यदेव यम से बोले, पुत्र, मैं तुम्हारी माता के वचनों को लौटा नहीं सकता, पर कीड़े तुम्हारे चरणों में से मांस लेकर पृथ्वी तल पर चले जाएंगे, तब तुम्हें सुख मिलेगा और तुम्हारी माता का कहा हुआ वचन भी सत्य हो जाएगा। फिर सूर्य ने संज्ञा से पूछा कि जब सभी पुत्र बराबर हैं तो तू एक से क्यों स्नेह करती है? तब छाया ने कोई उत्तर नहीं दिया और हंसती ही रह गई। तब भगवान सूर्य ने चित्त को एकाग्र करके योग के द्वारा सारा सत्य जान लिया और छाया के केश पकड़कर वो उसे श्राप देने लगे तो उसने सारा सत्य बता दिया था। तब भगवान सूर्य घोड़े का ही रूप धर संज्ञा के समीप पहुंचे और वहां उनके योग से उन दोनों को दो अश्विनी कुमारों और रेवंत नामक पुत्र प्राप्त हुए। कुछ समय तक वैसे समय बिताने पर फिर वे संज्ञा को भी अपने निवास स्थान पर ले आए और संज्ञा तथा छाया दोनों के साथ रहने लगे। मार्कंडेय पुराण अध्याय उनासी के अनुसार यमराज को, जो धर्म में दृष्टि रखते थे और मित्र तथा शत्रु को संभाव से देखते थे, भगवान सूर्य ने प्रजाओं के धर्माधर्म का निर्णय करने के हेतु नियुक्त किया। यम पितृलोक के स्वामी हैं। न्याय प्रदान करने में सत्यपरायण होने के कारण यम को यम धर्म भी कहा जाता है। वह अपने दूतों द्वारा वहां लाए गए सभी प्राणियों को उनके सांसारिक जीवन के दौरान उनके गुणों और दोषों के अनुसार न्याय प्रदान करते हैं। उनके पास लोगों के गुणों और अवगुणों का आकलन करने और उन्हें उचित दंड देने की शक्ति है। पापियों को उनके पापों की प्रकृति और गंभीरता के अनुसार यम धर्म द्वारा विभिन्न नरकों में भेजा जाता है। रामायण के उत्तरकांड के अनुसार एक समय कुबेर ने दस हजार वर्षों तक ब्रह्मा जी की कठोर तपस्या की, जिससे प्रसन्न होकर ब्रह्मा जी ने कुबेर को लोकपालों में से एक नियुक्त किया। तदनुसार ब्रह्मा जी ने निर्देश दिया कि अब से देवराज इंद्र को पूर्व में, यम को दक्षिण में, वरुण को पश्चिम में और कुबेर को उत्तर में शासन करना चाहिए। यम की नगरी को सैमनी भी कहा जाता है। मृत व्यक्तियों को यमलोक तक ले जाने का कार्य यमदूत करते हैं। केवल दुर्लभ अवसरों पर ही यम स्वयं इस कार्य को करने आते हैं। ऐसा ही एक उदाहरण है सत्यवान और सावित्री। जब यमराज स्वयं सत्यवान के प्राण हरने आए थे तो सावित्री ने बड़ी चतुराई से उनसे वरदान मांगकर अपने पति सत्यवान के प्राणों को बचा लिया था। मार्कंडेय जी के प्राण हरने भी यमराज स्वयं गए थे। हमारे पुराणों के अनुसार कुछ ऐसे युग भी आए हैं जब कोई यमराज थे ही नहीं। महाभारत के वन पर्व अध्याय 142 के अनुसार एक ऐसा अवसर बीते हुए कलयुग में आया था। उस समय पर पृथ्वी पर किसी की भी मृत्यु नहीं होती थी, जिस कारण पृथ्वी पर इतना भार बढ़ गया था कि पृथ्वी सौ योजन नीचे को धंस गई थी। तब भूदेवी ने महाविष्णु जी से प्रार्थना की। तदंतर विष्णु जी ने वाराह अवतार धर पृथ्वी को पुनः सौ योजन ऊपर उठा दिया। और दूसरा अवसर तब आया जब मार्कंडेय जी सोलह वर्ष के हो गए।
तो यमराज ने अपने दूतों को मार्कंडेय के प्राण निकालने के लिए भेजा। जब वो सफल न हो पाए तो स्वयं यमराज वहां प्रकट हुए। जब मार्कंडेय असहाय होकर रोने लगे तो अपने भक्त की ऐसी दुर्दशा देख भगवान शिव ने क्रोध में अपने त्रिशूल से मृत्यु देव को भेद दिया और वो वहीं गिर पड़े। महाभारत के आदि पर्व में वर्णित एक कथा के अनुसार एक बार यम ने नैमिषारण्य में बहुत लंबी अवधि तक चलने वाला यज्ञ आरंभ किया और वे वहीं व्यस्त हो गए। उस समय संसार में कोई मृत्यु नहीं हुई, सभी जीवित प्राणी अनिश्चित काल तक जीवित रहे। तब समस्त देवता इस समस्या को हल करने के अनुरोध के साथ यम के पास पहुंचे। यम ने तब अपना यज्ञ समाप्त किया और अपने कार्य पर लौट आए, जिससे मृत्यु का पृथ्वी पर पुनः आगमन हुआ। यमराज अन्य देवों से कहीं अधिक शक्तिशाली थे। रामायण के उत्तरकांड के अनुसार एक समय रावण त्रिलोकी विजय करने के उद्देश्य से हर ओर विचर कर सबको पराजित कर रहा था, परंतु जब यमलोक पहुंचकर रावण ने यमराज को चुनौती दी तो वहां यम के महाबली सैनिक रावण पर टूट पड़े। रावण ने तब उन पर पाशुपतास्त्र चला उन्हें भस्म कर दिया। तब यम अपनी गदा तथा पाश लेकर रावण पर टूट पड़े। लंबे समय तक दोनों का युद्ध चला, पर कोई विजयी न हो सका। तदंतर यमराज ने क्रोधित होकर काल दंड उठा लिया। जब यमराज रावण पर काल दंड चलाने वाले थे तब ब्रह्मा जी उनके समीप आकर बोले, हे यमराज, तुम इस दंड को चलाकर इस राक्षस को ना मारो, क्योंकि मैं इसको वरदान दे चुका हूँ, अतः मेरी बात तुम्हें असत्य नहीं ठहरानी चाहिए। ब्रह्मा जी के यूं कहने पर यमराज ने अपना काल दंड वापस ले लिया। तब वहां रावण स्वयं को ही विजयी घोषित कर और अपने नाम का ढिंडोरा पिटवाकर यमपुरी से चल दिया। अगर बात करें यमराज के अस्त्र शस्त्रों की तो उनके पास महाभयंकर कालदंड है जो उन्हें ब्रह्मा जी से मिला था। वह अजय कालदंड अगर एक बार किसी पर छोड़ दिया जाए तो शत्रु को नष्ट करके ही लौटता है। उसी कालदंड से ब्रह्मा जी ने रावण को बचा लिया था। उनके पास यमपाश तथा एक शक्तिशाली गदा भी है। महात्मा मांडव्य के श्राप से साक्षात धर्मराज ही विदुर रूप में शूद्र योनि में उत्पन्न हुए। वे धर्मशास्त्र एवं अर्थशास्त्र के पंडित थे। एक और बात हम स्पष्ट कर दें, कुछ पुराणों के अनुसार धर्मराज और यमराज एक नहीं है बल्कि अलग-अलग हैं। धर्मराज की उत्पत्ति ब्रह्मा जी से हुई थी, बल्कि यमराज सूर्य और संज्ञा के पुत्र हैं, परंतु महाभारत का संज्ञान लें तो दोनों एक ही प्रतीत होते हैं। हमने यमराज को लेकर जितनी जानकारी संक्षेप में आपको दे सकते थे उतनी देने का प्रयास किया है। उनके संपूर्ण इतिहास को एक वीडियो में बता पाना संभव नहीं है। धन्यवाद। जय श्री राम। आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। कृपया इसे लाइक और शेयर अवश्य करें। किसी भी प्रकार की त्रुटि के लिए आप सबसे क्षमा याचना करते हुए आपसे निवेदन है कि प्रेम पूर्वक परमपिता परमात्मा को मन में धारण करें और बोलें, वैदिक सनातन धर्म की सदा ही जय।